तो चलिए आज हम लोग यह चलोडी बनाते हैं जिसका आवाज दो देखिए कितना क्रिपसी हुआ रहा है तो मैं आपको तोर के दिखा रहे हूं यह देखिए तो चलिए इसका रेसिपी स्टार्ट करते हैं आज हम लोग आज हम लोग देखिए अपना किचिन तो आज हम लोगना लेहें चावल के आटा से चरोरी जिसके लिए मैं आपे 370 ग्राम चावल पाटा ली हूं और दियर इल्टर पानी लिए आज हम इसको थोड़ा थोड़ा करके मिला हम भी बेकुल अच्छा से इस तरह से आज हम देखिए बन जाएगा नीचे में मिलाना है अपर अपर दो मिलते जाना है एड करते जाना है इस तरह से तक यह पिख्टी नीवनी पाने फिरो जादा डालना है देखिए इस तरह से बिलकुल मेरा लेना लिखिट फर्में अगा और ज़रूरत है तो आप और डाल दीजिए इस में डाल दोंगी देखिए मिरजी पोडर मंगरे रह थोड़ा चा अजवायन सबको इस में डाल के इस तरह से मिला लेना है बिल्लुकूल अच्छा से और नमक भी डालना है तो मैं इस नमक डाल के दिखाती हूं आपको प्र यह चल डोड़ा डाल रहे हूं अब स्वाद अनुशन नमक डाल लिए फिर देखी कितना पतला हैacas यह देखि अ पषसको चलाते रहना ताकी लगना नेड़ी मेरा हो चुका में इसमें इसमें कलर अबड़ करूँगी। जो धीकें रखयां को चुका नना बिल्कुल ये देखिए। यह बसी हो गया है मैं इसमें क ciek कलर कर देदे भीást पर comparable ए Sand औरेंज कलर बिल्कुल इस तरह सच्छी तरह किसी चम्मा से मिलाना है क्योंकि बहुत घर्ण है आपका हथ बिल्कुल बुरी तरह से पख सकता है तो इसलिए बिल्कुल क्लियर फुली काम करना है बहुत ज़्यादा घर्ण है भी यह तो और है अब चलते हुँ इसको धूप में देने के लिए उचुका है अब यह देखे बिल्कुल गुठली में थोड़ा सबी नहीं अब तो यह यह नहीं है नहीं नहीं बुटली होना भी ने चाए गुठली होनी के बाद यह हाड लगता है फ्टनी लगता है यह दिखेए ग में पानी से थोड़ा हाथ गीला कर ली हूँ और ये इस तरह से गोल गोल बनाते जाना है इस तरह से इसी तरह से सबको बनाना है ये देखिए और थोड़ा साथ में पानी लगा लेना है और मैं इस पर बिल्कुल तेर का ग्रीस नहीं लगाई हूँ ऐसे बन के फुल्फुल के बिल्कुल साफ्ट बनता है ये कुछ रैड भी ली है तो इसको इस तरह से बनाना है आप चाहे तो कुप्पी का भी यूज कर सकते कुप्पी बना करके भी बना सकते है ये देखिए येलो कलर का भी आप चाहे आपके पास इतना भी कलर अबलेबर हो डाल के बनाई है ये टेश्टी की साथ हैल्दी इसलिए है क्योंकि इसमें कुछ ज्यादर मिक्स नहीं है शिर्फ ये चावल का फ्लोर है तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है जादा इस तरह से देखिए कितना प्रीटी लग रहा है देखने में कर देखिए अब एक दिन तो इसको धूप में सुखा लीजिए उसके बाद आप चाहे तो घर में भी रख सकते हैं इसको और श्टोर करके बहुत ज्यादा बना के डबा में भर के रखिए जब गेश्ट है या खुद खाने का इक्छा हो तो शर्व किजिए इस तरह से बना कर देखिए इसको अब कर देखिए इसको में दूप में रख देखिए हूं एक लेस्ट दो दिन तक इसको शुखाना है तो इसको अभी में दूप में डाल दोती हूं तो गाइस यह देखिए हमारा यह सुख चुका है हलका हलका तो इस तरह से हमको निकाल देना है इस तरह से निकाल लेना है थोड़ा सा और इसको एक दिन और धूप लगाना है बस क्योंकि इसको इसलिए निकाल लेती हूं अब देखिए आसानी से निकल भी रहा है क्योंकि कि मैं तेल भी नहीं लगाए ते फिर भी आसानी से निकल रहा है यह बिल्गुर तो आज का पूरे दिन में इसमें धूप लगा लेती हूँ अब आज शूप चुका है आवाज सुनारी नाग को यह देखे अब को लगाज से सुचा है में वाल गाज को चुका गराइमी इस तरह से पूचान लुप यह जूप लुप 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 यह देखे गाज में अचिरोडी बनकर तेयार है तो आपको दिखा रहे हूं कितना सौफ हुआ है यह दिखे बिलकुल सौफ हुआ है आवाज में इसका खाएँ बहुआ ऑज जोय है दो ऑट लुप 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 लुप